Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, बिकॉज गाइस आज हम बात करने वाले हैं urinary tract infection in dogs और कैट्स के बारे में। तो गाइस बेसिकली जो ये इन्फेक्शन होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट एक इन्फेक्शन है और गाइस बेसिक एक चांसेस होते हैं आपके जो डॉग के अंदर हो ही जाता है ये इन्फेक्शन। तो गाइस हमको पता होना चाहिए कि ये जो इन्फेक्शन हुआ है किस वजह से हुआ है। तो गाइस आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे मेन सिम्टम्स जो urinary tract infections को करवाते हैं और उनके एक ट्रीटमेंट से रिगार्डिंग भी हम आपके साथ आज डिस्कशन करें, करने वाले हैं। तो गाइस मैं आशा करता हूँ आप इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले तो गाइस जो urinary tract infection है, नाम से ही पता चल रहा है, जो डॉग का जो यूरिन सिस्टम होता है, urinary tract होता है, उसके अंदर कोई भी होने वाला ये इन्फेक्शन है। तो गाइस मोस्टली चांसेस के अंदर देखा गया है, चाहे वो डॉग्स हो या फीमेल, सॉरी डॉग्स हो, कैट्स हो, फीमेल डॉग ही क्यों ना हो, फीमेल कैट ही क्यों ना हो, उसके अंदर गाइस काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन क्रिएट होने के। अब गाइस वो अगर हम बैक्टीरिया की बात करते हैं तो वो एक स्पेशल एक बैक्टीरिया कौन सा है जो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन करवा देता है। गाइस उस बैक्टीरिया का नाम है एसर्चिया कोलाई। काफ़ी प्रोनाउंसिएशन अलग भी होती है इसकी, बट मैं एसर्चिया बोलता हूँ। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ई कोलाई भी बोल देते हैं। ये जो गाइस बैक्टीरिया होता है एक पॉइंट के ऊपर urinary tract के अंदर एक इन्फेक्शन क्रिएट कर देता है, एक कॉलोनी बना लेता है, जिसकी वजह से लॉट्स ऑफ इन्फेक्शन क्रिएट्स हो जाते हैं। तो गाइस कुछ ऐसी डिजीज़ हैं जिसके अंदर ये इन्फेक्शन होता ही होता है। अगर गाइस अगर आपका डॉग है क्रॉनिक किडनी डिजीज़ से सफ़र कर रहा है तब आपके डॉग को urinary tract infection हो सकता है। अगर गाइस आप कोरोनरी किडनी डिजीज़ के बारे में जानना चाहते हो, सॉरी क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के बारे में जानना चाहते हो, तो हमने एक वीडियो बनाई हुई है, उसके ऊपर हमने डिटेल से आपको बताया है, तो आप गाइस उस वीडियो को ज़रूर वॉच करें। दूसरा है गाइस कुछ किडनी फेलर के भी आते हैं और साथ में ही कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है जो बैक्टीरियल कॉज ही होता है, यानी कोई एक्सटर्नल ट्रॉमा, कोई एक्सटर्नल इंजरी उसके अंदर हम इसको इंक्लूड कर देते हैं। एक और इंपॉर्टेंट एक बीमारी है जिसका नाम है कुशिंग डिजीज़। अगर आपके डॉग को ये बीमारी भी है तब भी आपके डॉग को urinary tract infection होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं सिम्टम्स के बारे में। सिम्टम गाइस सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ब्लडी यूरिन मिलेगा या यूरिन का जो कलर है वो थोड़ा डार्क भी आपको मिल सकता है, जैसा कि स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। आपका जो डॉग है जब यूरिनेशन करेगा तो वो उसकी जो यूरिन का जो जितना भी जो ट्रैक्ट होता है उसमें एक वाइब्रेशन सी प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगी। आप समझ जाना कुछ ना कुछ इन्फेक्शन हुआ है, कुछ ना कुछ इफेक्ट हुआ है जिससे आपका डॉग ऐसी हरकतें कर रहा है। एक्सटर्नल अगर कोई भी ट्रॉमा हुआ है, कोई भी इंजरी हुई है, तब भी आपके डॉग को इन डेंजरस प्रॉब्लम से जूझना पड़ सकता है। तो गाइस एक्सटर्नल इंजरी से भी आपको अपने डॉग को प्रिवेंट करके रखना है। और गाइस जब अगर आपके डॉग को कोई भी इन्फेक्शन होगा urinary tract ट्रैक्ट के अंदर, तो गाइस आपका जो डॉग है वहाँ पे लिकिंग करना स्टार्ट कर देगा। तो गाइस जैसे ही वो उस चीज़ को लिकिंग करेगा आपको गैस कर लेना है कि मेरे डॉग को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, वो अपने पेन को एक्सप्रेस कर रहा है। साथ में ही गाइस जैसे ही हम उसको बोलते हैं जो यूरिनरी ट्रैक्ट जो ओपन होता है उसका जो पोर है वो आपको बड़ा दिखेगा और साथ में फीवर भी होने की संभावनाएं बढ़ जाते हैं। इसके अंदर गाइस जितने भी जो मैंने आपको सिम्टम बताए हैं, सबसे जो वर्स्ट जो सिम्टम है यानी जो सबसे खतरनाक है वो है ब्लडी यूरिन। अगर गाइस ब्लडी यूरिन आ रहा है तो guys immediately near by vet से ज़रूर कांटेक्ट करो, अच्छा एक ट्रीटमेंट लो, प्रॉपर एक डायग्नोसिस करवाओ। कई बार क्या होता है गाइस एक पस सी आनी स्टार्ट हो जाती है यूरिनरी सिस्टम से, भले ही वो मेल ही क्यों ना हो फीमेल ही क्यों ना हो। तो गाइस ये भी आपको ध्यान में रख लेना है, ये भी एक टाइप का इन्फेक्शन हो सकता है। अगर वहाँ से पस आ रही है, वो जो पस हो सकती है वो थोड़ी येलोविश भी हो सकती है, साथ में कुछ क्रीमिश भी पेट्रियल आ सकता है। तो गाइस ब्लडी यूरिन के अंदर अगर हम बात करते हैं तो एनीमिक हो जाएगा आपका जो डॉग है, एनीमिया का शिकार हो जाएगा, आपका डॉग खाना पीना बिल्कुल ही बंद कर देगा, जो स्टूल है उसके अंदर ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगा, जो गम्स अगर हम चेक करेंगे वो पेल कलर के हो जाएंगे या कई बार तो डार्क कलर भी सीन होता है। साथ में गाइस किडनी डिजीज जैसा कि हम आपको पहले ही बता सके बता चुके हैं, अगर गाइस कैंसर है आपके डॉग को तब भी ब्लडी स्टूल आने की संभावना है, ब्लडी यूरिन आने की संभावना है। तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट से रिगार्डिंग, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो गाइस सबसे पहले तो क्या होता है कि हमें ट्रीटमेंट करवाने से पहले हमें खुद ही चेक कर लेना है कि हमारे जो डॉग को कोई एक्सटर्नल इंजरी, कोई एक्सटर्नल ट्रॉमा तो नहीं हुआ है। अगर मान लो कोई भी एक्सटर्नल इंजरी हुई है तो आपको डायग्नोज कर लेना और घर रहते ही आपको बीटाडिन ऑइंटमेंट लगा के उस ब्लीडिंग को स्टॉप कर देना है, जो कि एक फर्स्ट एड के अंदर इंक्लूड है। बट गाइस कई बार क्या होता है ब्लड इतना ज़्यादा आ जाता है कि उसको रोकना ही बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और हम बहुत ही ज़्यादा टेंशन में पड़ जाते हैं कि यार मेरे डॉग को क्या हो गया। अगर फीमेल है तो गाइस काफ़ी ज़्यादा फर्श जो होता है आपका फ्लोर होता है उसको गंदा कर देगी, जो कि एक बहुत ही बड़ा एक रीज़न है टेंशन का। तो गाइस आपको इमीडिएटली नियर बाय वेट से कांटेक्ट करना है, अच्छे से उसका ट्रीटमेंट करवाना है ताकि आपकी आपको अपने डॉग को इस प्रॉब्लम से बचा सको। तो गाइस हमने जो आज की जो वीडियो बनाई है सिर्फ आपको नॉलेज देने के लिए बनाई है, एक urinary tract infection से रिलेटेड है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो भी मैंने बताया है। अगर गाइज आपका कोई भी डाउट है तो हमें इंस्टाग्राम पर आप फॉलो कीजिए, वहाँ से अपने डाउट्स हमसे शेयर कीजिए, हम आपको फर्स्ट एड और आपके जो डाउट के लिए फ्री कंसल्टेशन देंगे। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.